आज बिल्लाहिमेने श्यतान रजीम बिस्मिल्लाहिर रौहमान रहीम असलाम लेकुम दोस्तों मैं हूँ मुषिन रजा और आप लोग देख रहे हैं विर्चुल स्टूरंट सपोर्ट सर्विफिव यूट्यूब चैनल दोस्तों आज की चो मेरी वीडियो है वो CF507 Information System की Affignment No.2 के हवाले से है Affignment शुरू करने से पहले मेरी तमाम दोस्तों से गुजारिश है कि जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया या जो लोग पहली बार मेरी वीडियो को देख रहे हैं और मेरे चैनल पर नए हैं वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल के आइकन पर भी क्लिक कर लें ताके मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको उसका नोटिफिकेशन मेल सके दोस्तो इसके साथ ही मैं आपको पताता चलूँ मैंने एक नया चैनल 24R7 Teachers Online के नाम से शुरू किया है जिसमें आपके जो मुश्किल subject हैं उनके मैंने अपने lectures recorded करके रखे हैं जिसमें आपका financial accounting है, introduction to programming है, financial management है, introduction to computing है, HTML है, fee++ है, इन सब के lectures मैंने वहाँ पे record करके रखे हैं तो आप लोग उस चैनल पर जाएं और वहाँ पे जो lectures available हैं आप उन से भी फाइदा उठाएं ना फिरफ खुद फाइदा उठाएं बलके आप अपने दोफ्तों से भी share करें उस चैनल का जो URL है वो मैंने इस वीडियो के description में भी add कर दिया है और इस वीडियो के इस्तताम पर भी आपको slide पे नज़र आएगा आप उस चैनल को भी subscribe करें और साथ ही bell के आई पकान पर भी click करें दोस्तों बात करते हैं हम अपनी assignment number 2 information system की दोस्तों मेरी जितने भी assignment से solution से related videos हो या GTV के solution से related videos हो वो फिरफ और फिरफ आपको idea देने के लिए होती है कि आपने अपनी assignment कैसे बनानी है तो चलती हैं और देखती हैं कि हमारी जो information system की assignment है उसकी requirement क्या है दोस्तों हमारी जो information system की assignment है उसकी दो requirement है दो question है उन दो question के आगे फिर उनको further divide किया गया है task के अंदर और हर question के अंदर दो task है अब जो हमारा question number one है उसका जो पहला ए जो है वो यह है how decision support system DFS help the organization discuss it with at least three point decision support system जो है वो किसी भी organization की कैसे help करता है आपने तीन points के अंदर यह बताना है the second part of the question one is identify the techniques and DFS model in each of the following example scenario फिर हमें कुछ scenarios दिए गई है यह कोई छे हैं और हमने यह बताना है कि हर scenario की अंदर कौन सी DFS technique यूज हो रही है और कौन सा DFS model यूज हो रहा है इस तरीके से है हमारा question number one कि इसके बाद question number two है question number two के फिर दो जूज है इसमें जो first part है वो यह है identify the type of information system हमने यह बताना है कि कौन सा information system है are related sub system या कोई sub system that best describe the following scenario जो आपको यहां पर best लगे आपने वो बताना है नीचे आपको 6 scenario दिये गए हैं जैसे आपको question number one में दिये गए है उसके बाद जो इसका B part है in the B part in list at least three points to differentiate between the project life cycle and foster development life cycle हमने यह बताना है कि project life cycle क्या है और यह कैसे different है from the software development life cycle और यह हमने बताना है with the help of example एक मिसाल के जरिए कौन-कौन सी ऐसे चीज़े हैं जो एक project life cycle को differentiate करती है from the software development life cycle और उसके फिर आपने एक example भी देनी है तो दोफ्तों यह है हमारी if assignment की requirement तो चलिए हम लोग इसके solution की तरफ चलते हैं और देखते हैं कि इसका क्या solution है screen के उपर आपको question number one का जो ages है जिसके अंदर हम यह बताना है कि how decision support system help the organization discuss it with at least three points कि कैसे यह help कर रहा है तो उसके हमने तीन points के साथ इसको discuss करना है यहाँ पे दोस्तों मैंने कोई 5 points आपको screen पे नज़र आ रहे है आप चाहें तो यह पांचों के पांचों discuss कर लें चाहें तो इसमें से कुछ skip करते हैं और चाहें तो आप कुछ और point भी इसके अंदर add कर सकते हो the first point in this regard is historical data analysis is easy जब भी कोई organization जो है अपना सारा record computer system के उपर maintain कर रही होती है चाहे वो आपका कोई सबी system हो आपका contact management system हो आपका decision support system हो आपका management information system कोई भी system हो इसके उपर अगर आप से ये पुछा जाए कि आप हमें पिछले साल के बारे में बताएं कि आपकी क्या feel थी आपने क्या defiant लिए थे तो आपका historical data है उसका जो analysis है वो बहुत असान हो जाता है और इस तरीके से आपका जो decision support system है वो आपको help out करता है in taking and analyzing the historical data historical data के analysis में उसके बाद जो second point है easy communication among employees अब देखें कोई भी company हो उसका जो ultimate objective होता है that is maximizing profit व्यादा से व्यादा मुनाफ़ा कमाना होता है और ये उसी सुरत में होता है जब उसके जो मुलाजिम हैं वो दिल जमी के साथ काम कर रहे हैं और ये उसी सुरत में मुम्किन है जब उनके पास हर किसम की information उनको deliver की जाएगी उनको communicate की जाएगी अब जब हमारे पास एक computerized based system है और उसके अंदर हर चीज़ तोर हो रही है तो देंड इज़ इज़ फो अस to communicate all the information to the implies हमारे लिए असानी होगी कि हम सारी की सारी information जो है वो अपने मुलासों को को एक click के उपर दे सके उसके बाद है decision based on facts and figure आपकी हर चीज़ computerized है आपने ये कहना है कि हमने 20% fail बनानी है तो that decision is based on figure and facts कि आपने जो है वो सारे के सारी चीज़ें computer के उपर देखी हैं और बिलकुल true है उसमें कोई जूट वाली बात नहीं है उसके बाद पिर आपने एक फैसला लिया कि हमने जो है वो fail इतने percent बढ़ा सकते हैं उसके बाद है reduce per unit cost पहले एक काम को करने के लिए 12 लोग उदर है अब वही काम जो है एक computer के जरिये लिया जा रहा है उसके ना फिरस आपकी productivity बढ़ गई है बलके आपके काम में भी efficiency आई है और उसके जो आपकी लागत है per unit वो भी कम हो जाती है इसके बाद last वे आपको फेव time of the organization जब आप computer के system यूज़ कर रहे हैं तो उससे आपकी वक्त की भी बचाते हो रही है तो दोफ़तों ये है हमारा question number one का part one इसके बाद बाद आचाज़ती है जी part two की अब part two में क्या था part two में ये था कि हमने technique बतानी थी और data model बताने थे हमारे पास decision support system के हवाले से दो model है एक model driven model है और एक data driven model है और उसी तरह फिर आगे उनके techniques है जो data driven model है उसकी भी technique है तो मैं एक एक case पढ़ता चला जाता हूँ और फिर आपको बताता हूँ के मैंने कौन सी technique और कौन सा model यूज़ किया इसमें फरस्ट है what would happen to fail when we cut down advertising cost 20% तो इसके अंदर मैंने model driven model यूज़ किया है और what if analysis यूज़ किया है उसके बाद आपका second point है increase the cost of advertisement until fail reached 2 billion इसमें भी मैंने वोही model driven model यूज़ किया है और goal seek technique यूज़ किया उसके बाद है find out about the year's revenue if compared to the previous year इसके अंदर हमने data driven model यूज़ किया है और data mining technique यूज़ किया अब model driven approach और data driven approach के इंदर फर्क भी यही है कि कि इन data driven model we are comparing things with each other हम चीज़ों को compare करते हैं और from the from these comparison we have extract the information और फिर उससे information निकालते हैं जिसको हम data mining कहते हैं और first जो आपकी model driven approach है उसके अंदर हम लोग क्या करते हैं उसके अंदर हम लोग व्यादा से व्यादा input देकर व्यादा से व्यादा output लेने की कोशिश करते हैं उसके लिए हम different method use करते हैं या तो हम अपनी कास्ट को बढ़ा रहे होते हैं या कहीं पर कम कर रहे होते हैं तो इसलिए उपर जो है मैंने model driven model लेखा है और नीचे जो है वो data driven model लेखा है इसे तरह अगर फोर्थ पॉर्थ पॉइंट देखा जाए तो वह यह है past admission analysis using exploration of data and discovering the features and pattern अब इसके अंदर भी वही कर रहे हैं कि हमने जो माजी के अंदर admission के उनका analysis कर रहे हैं it means कि we are comparing the things with each other हम चीज़ों को compare कर रहे हैं तो we are using the data driven model with the technique of data mining इसके बाद है to receive 95 dollar what number of item must be sold at the cost of 10 dollar इसमें भी मैंने model driven model और data mining technique लगाई है what is the prediction of sale for the next year इसमें भी data driven model और data mining technique मैंने लगाई है विरूरी नहीं है कि आप मेरी इस idea से इतफाक करें आप यहां पर technique भी change कर सकते हो और data model भी change कर सकते हो support system के जो model है आप अपनी मर्वी से यहां पर लगा सकते हैं मैंने फिरस और फिरस आपको एक idea दिया है तो इस तरीके से दोस्तों हमारा जो question number one है उसका जो part B है वो complete हो जाता है और उसके साथ ही हमारा question number one है वो भी complete हो जाता है next है जी हमारे पाफ question number two अब इसके अंदर जो हमारा part one था उसमें हमें यह बताया गया था कि identify the type of information system हमने information system हम बताना है या सब system बताना that we are describing the following scenario अब पहला जो उसके अंदर scenario है and information system मेर दी success of your client with your product and services इसके अंदर हम कौन सा information system use करेंगे तो दोस्तों यहां पर मैंने लिखा है management information system नेक्स्ट जो है वो है and information system use to manage contact forecast and generate reports for sale इसके लिए हम कौन सा system use करेंगे इसके लिए मैंने जो है contact management system लिखा थर्ड जो है उसमें है an information system that maintain the correct amount of inventory and modify when under stockage occur इसके लिए भी मैंने management information system लिखा फूर्थ पे है an information system that guaranteed that the produce or complete material shipped to the consumer compile with the company's quality standard इसके लिए भी मैंने information management information system लिखा पांच नंबर पे है an information system you have to notify the customer about the product recommendation based on their previous order इसके लिए भी हम customer relationship management software use करेंगे और आखिर में an information system that track the whole conversion process of raw material into the finished goods और इसके लिए मैंने MRP F लिखा है material requirement planning system दोस्तों इस तरीके से हमारा जो question number 2 का part 1 है वो हल न हो जाता है हमने फिरव एक scenario देखना है और फिर यह देखना है कि हम उसके लिए कौन सा information system use करेंगे इसके बाद दोस्तों हमारी बारी आ जाती है कर्चर number 2 के part B की अब उसके अंदर भी हमने point ही बताने in list three points to differentiate between the project life cycle and software development life cycle with example हमने जो है बताना है कि project life cycle कैसे बुखतलिस है software development life cycle से उसके लिए भी मैंने यहां पर पांच point लिख दी है हमने फिरफ तीन बताने हैं आप इन में से तीन भी ले सकते हो आप अपनी मर्वी से कोई से भी तीन ले सकते हो अगर इसके मीनिंग को देखा जाए तो project जो है वह basically एक project होता है और जो software development life cycle है वह यह होता है कि आप किसी चीव की requirements को लेकर पिर उसके उपर कोई चीज बना के अपने कस्पन को हवाले करें तो मीनिंग के लिहाब से भी दोनों फार्क हैं उसके बाद है process अब process भी इन दोनों का जो process है उसका दर्वियान जो steps involved होते हैं वो भी मुख्तलिस हैं जैसे आपका project life cycle है उसमें हमारे पास सबसे पहले initiate करते हैं हम किसी project को पिर उसके उपर working करते हैं और फिर हम उसको deliver कर लेते हैं या उसको control करते हैं जबके अगर हम software development life cycle की बात करें तो के अंदर हम जो है requirements लेते हैं customer से फिर उसके मताबिक plan करते हैं फिर उसका एक अच्छा वाइन बनाते हैं फिर उसकी coding करते हैं फिर उसकी testing करते हैं फिर उसको customer को deliver करते हैं और फिर उस system को जो है हम maintain करते रहते हैं तो दोनों का जो प्रॉसिस वो डिफरेंट है उसके बाद अगर हम बात करते हैं उन दोनों की टाइमिंग की तो जो प्रोजेक्ट लाइफ साइकल है उसकी जो टाइमिंग होती है वो हमारे पाफ लिमिटिड होती है हमें बता दिया जाता है कि यू हाफ तो फिनिश तैट प्रोजेक्ट विदिन 10 डेव या 20 डेव या 3 मूंथ या 4 मूंथ या 1 येर अंदा अधर हैंड फॉस्ट डिवेल्मेंट लाइफ साइकल का एक अक्सपेक्टिड टाइम बता जिया जाता है कि हम आपको इतने अर्फे के अंदर डिलिवर करेंगे वो फे पहले भी उसक्ता है या उसके बाद में भी उसक्ता है इसी तरह उनकी कॉफ्ट में भी फार्क हो होता है वो फक्ता है कि आपके किफी प्रोजेक्ट की जो है कॉफ्ट वह बहुत व्यादा हो जबकि उसके फॉफ्ट वर की जो कॉफ्ट है वह बहुत कम हो इसी तरह अगर हम पार्ट फॉफ प्रोजेक्ट लाइफ साइकल की बात करें तो उनके जो पार्ट जैसे मैंने उसके जो पार्ड है वह बहुत कम हैं जबके छफ्र है डिव jog लाइफ साइक है लेकिन पका ंस दीविल्प्मेंट लाइफ साइकल है वह आपका पार्ड है प्रोजेक्ट सांवर्ड का क्योंकर एक प्रोजेक्ट लाइफ साइक्ट ल कुझ writings कते हैं और है लाइट स्कोप नहीं हो सकता है तो हम कहाते हैं कि बॉइडर स्कोप देन दा वह वह व्यादा है लेकिन आपका जो इसकोप का जो स्कोप है वो बहुत कम है तो दोस्तों यहां पर मैंने यह पॉइंट आप लोगों के साथ discuss किये मुझे उमीद है आपको जो है आइडिया मिल गया होगा कि आपने इस question के अंदर क्या करना है कि यहां पे मैंने मीनिंग को बताया फिर प्रसिस बताया फिर आपको टाइमिंग फिरति पस्कों के हवाले से बताया कि project life cycle का जो scope है वो बहुत बड़ा है जब कि जो स्कोप है वो लिमिटेड है project life cycle जो है वो पार्ट है आप फॉरी software development life cycle जो है वो आपके project life cycle का हिस्था हो सकता है लेकिन project life cycle जो है वो आपके software development life cycle का हिस्था नहीं हो सकता और मुझे उमीद है आप लोगों को idea मिल गया होगा कि आपने अपनी assignment जो है वो कैसे बनानी है उसके बाद आखिर में दोस्तों फिर वही गुजारिश है कि आप लोग www.youtube.com slash teachers online for you पर जाएए वहां पर मेरे मुख्ली subjects में के lectures available हैं जिसमें CS101, MGT101, CF201, MGT201, HTML के हैं और Office के हैं और F++ के हैं और बहुत सारे lectures वहां पर available हैं आप उन से भी फाइदा उठाएए ना सिरफ खुद फाइदा उठाएं बलके आप अपने दोस्तों से share भी करें और मुझे feedback दें के ताके मैं और व्यादा अच्छे और comprehensive lectures record करता रहा हूं दोस्तों मिलते हैं अगली किसी एक अफाइमेंट solution के साथ या GDP के solution के साथ उफ़कत तक के लिए मुफिन भाई को इजावत देजिए थैंक्यू वरी मच्छ दोस्तों अलाहाफिव